थे हैं अरुन शर्भाइक अडमिया आपको सुगत है और आज हम लोग अपनी कालुकेश्ञ की कोर्स को आगे ले जा रहे हैं और पिछले कोर्स पिछले lesson में मैंने आपको squares के बारे में बताया था आज मैं उसे related square roots के बारे में बताना चाहरा हूँ और छोटा session है बड़ी बहुत important session है यह वाली बात बहुत लोग जानते नहीं है तो अगर आप square roots की बात करें तो of course आपको इतना तो पता है आपकी 169 अगर 13 का square है तो 169 का square root 13 आएगा यह तो आप जानते हैं 196 का square square root 14 आएगा तो अगर आप square जानते है 14 square is 196 तो square root of 196 आप जानते हैं question हो जाता है कि बीच का कोई number जब आ जाए तो आप कैसे इसका square root निकालेंगा जिसे मान लीजिए मुझे मैंने आपको 190 का square root पूछ लिया तो बहुत बार इसका importance ही हो जाता है suppose आप किसी question को हल कर रहे हैं आप किसी question को solve कर रहे हैं और आपके पास कुछ कुछ इस तरह का expression आ गया 3 plus 4 root 17 या 4 root 12 और इसको आपको square करना है cube करना एक्सेटरा तो इसमें problem क्या हो जाता है कि irrational number अगर बीच में आ गया इसका square करना है तो आपको mathematical steps करने पढ़ते हैं आप उसको automatically हटा नहीं सकते हैं जबकि अगर आप यह 3 plus 4 होता या 3 plus 4.2 होता तो आप इसको square करना सकते हैं तो seven point two square आप calculate कर सकते हैं किसी तरह से तो आपको यह निकल जाएगा वालियो तो यह बहुत question में especially algebraic question में calculation में बहुत बादा डालता है और इस तरह calculation questions आपको हर तरह के exam में आते हैं चाहे वह ससी के exams हो banking exams हो या फिर इवन aptitude higher aptitude exams हो जहां पर calculation आपको करना पड़ता है तो मैं आपको एक रास्ता दिखा रहा हूं जहां पर आप numbers का square root बहुत जल्दी निकाल सकते हैं specifically अगर आप डिविजन ठीक है तो और अगले class में division भी बताऊंगा तो चली वही number लेते हैं रूट 190 मैं दो तीन वाली लिखके दिखाता हूं आपको और आप ट्राइक कर यह करने का कि क्या किया जा रहा है कि इसका स्कुरूट यह होगा एक और नमबर लेते हैं इसका स्कुरूट इससे आएगा अफ्कोर्स इसको आपको calculate करना पड़ेगा यह 7.7 बाइन है तो यह 0.77 है तो 190 का स्कुरूट 13.77 होगा और मैं इसको round off कर रहूं तो अपर side पर round off करना चाहिए तो 13.78 मेरा guess होगा इसके value का यहां पर 15.19 के आसपस आ रहा है 6 by 31 तो मैं 15.20 लोंगा root 231 को तो आप इसको calculate पे चेक कर सकते हैं and realize that you are almost correct in the answers और इस तरह से अगर आप move कर सकते हैं square root के साथ बहुत mathematical questions में आपको काफी फाइदा हो जाएगा तो क्या किया है इसमें तीन numbers हैं तो आपको 13 तो दिखना चाहिए 13 15 इसके नीचे का square root 190 के नीचे का perfect square 161 169 जिसका square root 13 है 235 के पहले का lower perfect square 225 है 231 के पहले का 225 है तो इसका square root 15 यह दोनों तो मिल रहा है आपको तो अगर मैं आपको root 310 पूछू तो आपको यहां पे 17 लिखना चाहिए तीन numbers से खेलोगा पहला number 17 आएगा क्योंकि 289 के ओपर है तो पॉफेक्ट square जस्का square root कितना है यह नंबर अगर अगर आप देखिएगा तो यह सिर्फ डबल प्लस वान है थर्टी निया प्याए तो उसको डबल कर जिये पलस वन कर जिये 15 यह यह बाला जा नंबर है कि यह 289 से 310 का जो दूरी है यहां पर 169 से 190 की जो दूरी है और यह 225 से 231 की जो दूरी है तो यह दूरी जो 21 की है, वो आपको यहाँ पे आएगा, 289 से 310 इस 21, इसका आंसर 17 प्लस 21 बे 35, 21 बे 35 exactly 0.6 होता है, तो यहाँ पे हम लोग थोड़े लखी होगे last calculation में, तो यह 17.6 आएगा इसका value, इसको थोड़ा सा उपर कर दीजे, 17.61, तो square root में क्या करना है यह आपको स काल सकते हो, इस logic से लेकिन यह छोटे squares पर नहीं वर्क करेगा, अगर आप इस पे एक-दो numbers all try कर लेते हैं, root 200 ट्राय करते हैं, यह 14 प्लस 4 upon 29, तो 14.13, यह करीब 0.13 के आसपास आएगा, division class देख लीजेगा, जल्दी कैसे करते हैं इन सब चीजों को, उसमें आपको मिल जाएगी, अगला class को ही रहेगा, तो 14.13 हो जाएगा, तो इसको हम थोड़ा सा उपर ले लेंगा, 14.14, यह मेरा square root आजाएगा, लेकिन यह process, दो चीज और बचती हैं इसमें बताने की, यह process root 3 करिए कैसे, तो root 3, root 1 के उपर होता है, 1 के उपर होता है, यह 1 आया तो double plus 13 आजाएगा, और 1 से 3 का distance 2 आएगा, तो यह 1.66 दे रहा है, हम लोग जानते है, 1.732 इसका answer होता है, यह गलत आंसर दे रहा है यहाँ पे आपको, तो छोटे numbers पर नहीं वर्क करता है, यह भी क्य graph plot करें, of x against root x, तो वो graph कुछ इस तरह का होता है, और इस graph पर अगर 2 point हमने उठाएं, suppose मान लिजिए x की value, 169 है यहाँ पे, तो root x की value 13 है, और यहाँ पे 196 है, तो root x की value 14 है, तो यह जब 169 से 196 जा रहा है, तो यह 13 से 14 जा रहा है, और यह growth जो है, वो almost straight line के बराबर है, लेकिन यह curve थोड़ा सा इस तरह का रहता है, rather than the straight line, अगर उसको expanded form में देखेगा तो, तो इसलिए आप बीच का point अगर interpolate कर ले है, interpolation का मतलब जानते है, 2010 में एक city का population एक लाग था, 2020 में उसका population डेल लाग हो गया, तो यह दो point अगर आप जानते हैं, और आपको guess करना है कि 2015 में कितना होगा, तो आप जब 1.25 लाग सोचते हैं, तो आप interpolate कर रहा है, interpolation is the process in which आप दो नोन पॉइंट के बीच में एक नोन पॉइंट को guess करते हैं, unitary method करके कि यहां पर 10 साल बीचे तो 50 लाग बड़ा, 50 जार बड़ा, तो 5 साल बीचे तो 25 जार बड़ेगा, तो यहां पर हम वही कर रहे हैं, जब यह 27 जा रहा है, तो यह एक जाएगा, तो कि यह देखना होगा कि 21 जाएगा, तो कितना उपर जाएगा, 13 से, तो जब 27 जा रहा है, तो एक जा रहा है, राइट में 27 जा रहा है, तो उपर एक जा रहा है, 13 से, तो राइट में अगर 21 जाएगा, तो उपर कितना जाएगा, यह अगर मैं देखना चाहता हूं, तो unitary method situation क्वेशन हे यह आंसर आपका 13 फ्लस आगर एकस उपर जा रहा है 13 फ्लस-एकस ऊरहा है आपकर आंसर तो X का वाल्यू 21 बैं 27 है और ऐसे अगला 13 स्क्वेसे 14 स्क्वेसरों में इस्टार्श हमेशा 13 फ्लस 14 रहता है 14 142-152 के बीच में इस्टेंस हमेशा 14 प्लस 15 रहता है तो 2 x n2 से n प्लस 1 स्कूर का इस्टेंस हमेशा 2 n प्लस 1 होता है तो इसलिए यहां पर हम लोग जब इस प्रोसेस को देखे तो अगर इसको मैं फिर से शॉर्ट में बता दूँ इसमें ज्यादा बहुत जानने की जरूरत नहीं है क्यों होता है वाट वाट तो नो इस वाट तो दू तो अगर मेरे को रूट 300 का ट्रिगर मिलता है कि रूट 300 निकाल के बताएगे तो मैं करूंगा 17 और यहां 35 17 स्कूर से मैं 17 दिख रहा है यहां पर 35 और अगला नंबर यहां पर ग्यार आएगा 289 से 300 और यह अगर मैं देखूंगा तो 17.331 के आसपास आ रहा है इसलिए मैं इसको 17.32 कर दूँगा और यही रास्ता है रूट 3 को अंडल करने का मैं बताया था कि रूट 3 पे गलत आंसर आता है क्यों आता है गलत बिकाज वह ग्राफ जो है स्टार्ट में स्ट्रेट लाइन और और रूट एक कर्व के बीच में गाप ज्यादा होता है तो उसको अगर रिजॉल्व करना है किसी सिचुएशन में आप रूट 3 रूट 3 तो नहीं भूलिएगा लेकिन रूट 7 रूट 8 आपको निकालना है कहीं पर आपको याद नहीं ह रूट 3 रूट 3 के परापर होगा तो रूट 3 जो है यह 10 रूट 3 रूट 3 रूट 3 1.732 आ गया तो आप बहुत अराम से अगर आपको रूट 500 निकालना है रूट 500 निकालना है तो 22 484 22 स्क्वाइर और 45 यहाँ पर और 484 से 516 तो यह करीब 22.3 के आस्पस आएगा और रूट 500 निकालना है तो रूट 5 विल बी 2.23 यहाँ आपको मिल जाएगा तो इस हाओ यू दू आपको यह एपको मिल जाएगा तो इस आपको यह तो यहाँ प्सक्वारोट बश्वाट यह निक्यों सो बाज़ुआ थाएगा तो यहाँ